हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके YouTube चैनल S.M.CLASSES में।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Chemical Kinetics से जुड़ा हुआ एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे, जो कि है अभिक्रिया की दर को प्रभावित करने वाले कारक, यानी कि factors affecting rate of reaction. तो अभिक्रिया को प्रभावित करने वाले अनेक कारक होते हैं। कारक क्या कहलाते हैं? मतलब कि ये ऐसे पदार्थ होते हैं जो कि अभिक्रिया की दर को घटाते हैं या फिर बढ़ाते हैं। तो अभिक्रिया की दर को प्रभावित करने वाले अनेक कारक हैं, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ कुछ ही कारकों के बारे में जानेंगे। और ये सभी कारक ऐसे कारक हैं जो कि हमारे बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बात करें हम अभिक्रिया की दर को प्रभावित करने वाले जो मुख्य रूप से कारक हैं वो कुल तीन कारक हैं। पहला है अभिक्रिया की सांद्रता, दूसरा है ताप और तीसरा है उत्प्रेरक। तो इन तीन कारकों के बारे में हम डिटेल से जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अभिक्रिया की सांद्रता की, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। तो यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी है कि सामान्यतः जो अभिक्रियक की सांद्रता होती है, अभिक्रिया की सांद्रता बढ़ाने से अभिक्रिया की दर भी बढ़ती है। यानी कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में यदि हम अभिक्रियक की सांद्रता को बढ़ाते हैं तो अभिक्रिया की दर भी बढ़ती है और अधिक मात्रा में प्रोडक्ट का निर्माण भी होता है। तो आइए यहाँ पर इसका रीज़न जानें, क्यों अभिक्रियक की सांद्रता बढ़ने पर अभिक्रिया की दर बढ़ती है। तो अगर हम अभिक्रियक की सांद्रता बढ़ाते हैं तो अभिक्रियक की सांद्रता अधिक होने पर जो अभिक्रियक के अणु हैं इनके आपस में टकराने की जो संख्या होती है, यानी कि इनके टक्करों की जो आवृत्ति होती है वो बढ़ जाती है। और जैसा कि मैंने आपको बता रखा है कि टक्करों की संख्या जितनी हो अधिक होगी, यानी कि जितना अधिक टक्कर होगा उस अभिक्रिया में उतना ही अधिक उत्पाद बनेगा। क्योंकि टक्कर सिद्धांत में हम लोगों ने पढ़ा था कि किसी भी अभिक्रिया में अभिक्रियक के अणु जितना अधिक आपस में टकराते हैं वह अभिक्रिया में उतने अधिक उत्पाद बनते हैं। तो अभिक्रियक की सांद्रता बढ़ेगी, उनके बीच टक्कर बढ़ेगा और टक्कर बढ़ेगा तो उत्पाद की संख्या बढ़ेगी, यानी कि अभिक्रिया की दर भी बढ़ेगी। देखिए यहाँ पर एक शब्द लिखा हुआ है सामान्यतः, मतलब कि सामान्यतः अभिक्रियक की सांद्रता बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर बढ़ती है। परंतु कुछ ऐसी अभिक्रियाएँ हैं जिसमें कि अभिक्रियक की हम सांद्रता बढ़ाते हैं तो अभिक्रिया की दर नहीं बढ़ती। तो वो अभिक्रियाएँ कौन सी है, आइए इन पे भी हम डिस्कस करते हैं। तो आइए इसे उदाहरण के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हाइड्रोजन और क्लोरीन की अभिक्रिया आपस में कराएं सनलाइट में तो बनेगा HCl यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो इस प्रक्रिया में यदि हम हाइड्रोजन और क्लोरीन की सांद्रता को बढ़ाते हैं तो अभिक्रिया के दर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। या फिर यदि हम क्या करें कि अभिक्रिया की दर में अभिक्रिया की सांद्रता भी घटाएँ तो भी इस अभिक्रिया पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पर ऐसा क्यों है? क्योंकि यहाँ पर अभिक्रिया जो है वो शून्य कोटि की अभिक्रिया है और हम लोगों ने शून्य कोटि की अभिक्रिया में पढ़ रखा है कि जो अभिक्रिया की दर होती है वो वेग स्थिरांक के के बराबर होती है, यानी कि जो शून्य कोटि की अभिक्रिया की दर होती है वो नियतांक होती है और ये अभिक्रियक की सांद्रता पर निर्भर नहीं करती। तो ऐसा कंडीशन यानी कि अभिक्रियक की सांद्रता अभिक्रियक की दर को तभी प्रभावित नहीं करती जब अभिक्रिया शून्य कोटि की होती है। आइए बात करते हैं अभिक्रिया की दर को प्रभावित करने वाले दूसरे कारक यानी कि ताप की। तो ताप बढ़ने पर अभिक्रिया की दर भी बढ़ती है। तो ये सभी चीज़ें हम लोगों ने पीछे भी पढ़ा है, जैसा कि आर्हेनियस सिद्धांत में हम लोगों ने देखा था कि ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर जो होती है वो बढ़ती है। फिलहाल इस पॉइंट को हम समझते हैं कि क्यों ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर बढ़ती है। तो ऐसा इसलिए होता है कि ताप बढ़ाने पर अभिक्रियक अणुओं की गति तथा सक्रिय अणुओं का अंश दोनों बढ़ जाता है। तो यहाँ पर सिंपल सा लॉजिक है और आप पिछले कक्षाओं में पढ़ते आ रहे हैं कि जब भी किसी पदार्थ को हम गर्म करते हैं तो उनके अणुओं की जो गति है वो बढ़ जाती है, और यदि अणुओं की गति बढ़ती है तो उनके बीच जो टक्कर है वो बढ़ जाता है, और टक्कर बढ़ता है तो आपस में अभिक्रिया की जो दर होती है वो बढ़ जाती है, यानी कि प्रोडक्ट का निर्माण अधिक होने लगता है। अब यहाँ पर एक शब्द आया है सक्रिय अणु। तो सक्रिय अणु क्या होते हैं पहले ये जान लेते हैं। तो सक्रिय अणु उन्हें कहते हैं मतलब कि अभिक्रिया में भाग लेने वाले जो अभिक्रियक के अणु होते हैं और वह अभिक्रिया के दौरान एक्टिवेशन एनर्जी को ग्रहण करते हैं, ऐसे अणु कहलाते हैं सक्रिय अणु। तो सभी अणुओं में एक्टिवेशन एनर्जी तो होता नहीं, जिन अणुओं में एक्टिवेशन एनर्जी होता है वही कहलाते हैं सक्रिय अणु। तो यदि सक्रिय अणुओं का अंश बढ़ जाएगा यानी कि सक्रियण ऊर्जा युक्त अणुओं की अगर संख्या बढ़ जाएगी तो उनके बीच अधिक टक्कर होगा, और अधिक टक्कर होने का मतलब अभिक्रिया का दर बढ़ना और उत्पाद का बढ़ना है। यदि हम अभिक्रिया पर ताप के प्रभाव को अगर विस्तृत रूप से देखें तो किसी भी अभिक्रिया के दर पर ताप का जो प्रभाव होता है, जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया है कि प्रायः अभिक्रियक के ताप में 10 डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि करने पर जो अभिक्रिया का वेग होता है, यानी कि जो अभिक्रिया का वेग स्थिरांक होता है, वह लगभग दुगना हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अभिक्रिया के ताप में 10 डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि करने पर अभिक्रिया का वेग स्थिरांक लगभग दोगुना हो जाता है, लेकिन लगभग दुगनी होती है, मतलब कि अभिक्रिया का जो वेग है या वेग स्थिरांक है वो क्या होता है, घट सकता है या फिर बढ़ सकता है। दुगना लगभग दिया हुआ है, ठीक है ना। अभिक्रिया की दर यानी कि अभिक्रिया के वेग पर ताप के प्रभाव को हमने एक टॉपिक में और पढ़ा है, वो है आर्हेनियस का सिद्धांत।
तो यदि हम आर्हेनियस समीकरण का यूज़ करें तो भी ताप परिवर्तन पर अभिक्रिया की दर पर क्या प्रभाव पड़ता है उसको भी व्यक्त कर सकते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि आर्हेनियस समीकरण होता है K equal to A E E के power minus E A upon R T. तो इस समीकरण में यदि हम ताप बढ़ाएंगे तो के यानी कि अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का मान बढ़ेगा। अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का मान बढ़ने का मतलब कि अभिक्रिया की वेग बढ़ेगी। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किसी भी अभिक्रिया पर यानी कि अभिक्रिया के वेग पर ताप का क्या प्रभाव पड़ता है। आइए चलते हैं अगले कारक की ओर, और हमारा अगला कारक है उत्प्रेरक। तो उत्प्रेरक का प्रभाव जानने से पहले पहले हम उत्प्रेरक के बारे में जान लें, क्योंकि ये शब्द बार-बार आएगा और आपके दिमाग में डाउट बना रहेगा। तो पहले हम जान लेते हैं उत्प्रेरक होता क्या है। और यदि आपको उत्प्रेरक के बारे में जानना है तो पृष्ठ रसायन में मैंने वीडियो बनाया है, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं। तो यदि हम बात करें उत्प्रेरक की, तो उत्प्रेरक वे पदार्थ हैं जो स्वयं अभिक्रिया में भाग नहीं लेते, परंतु उनकी उपस्थिति से रासायनिक अभिक्रिया की दर जो होती है वो बढ़ सकती है या फिर घट सकती है। यानी कि ऐसे पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया की दर को बढ़ा सकते हैं या फिर घटा सकते हैं, उन्हें हम उत्प्रेरक कहते हैं। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि उत्प्रेरक जो होते हैं वो रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेते और ये अभिक्रिया के अंत में ज्यों के त्यों अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमें बात करना है कि किसी भी अभिक्रिया की दर पर उत्प्रेरक का क्या प्रभाव पड़ता है। तो यदि उत्प्रेरक की उपस्थिति होती है तो उसमें क्या होता है, जो अभिक्रिया की दर होती है वो प्रायः बढ़ जाती है। यानी कि अगर किसी अभिक्रिया में उत्प्रेरक का उपयोग करते हैं तो वहाँ पर अभिक्रिया की दर जो होती है वो प्रायः बढ़ जाती है। अब ऐसा क्यों होता है कि उत्प्रेरक का उपयोग करने पर अभिक्रिया की जो दर है वो बढ़ जाती है? क्योंकि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उत्प्रेरक अभिक्रिया के लिए आवश्यक सक्रियण ऊर्जा को घटा देते हैं। तो इस लाइन को समझने के लिए हम एक उदाहरण लेंगे, उसके थ्रू मैं आपको आसानी से समझा पाऊँगा। तो यहाँ पर बात कर रहा है कि जो उत्प्रेरक होते हैं वो सक्रियण ऊर्जा को घटा देते हैं। तो यहाँ पर एक रिएक्शन है, ए और बी अभिक्रियक है जो कि आपस में अभिक्रिया करके ए बी उत्पाद बनाते हैं। तो हम मान लेते हैं कि इस अभिक्रिया के लिए जो आवश्यक सक्रियण ऊर्जा है वो 50 जूल है, और मैंने बता रखा है कि सक्रियण ऊर्जा को हम ई ए यानी कि एक्टिवेशन एनर्जी से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर हम एक पात्र लेते हैं और इस पात्र में हम अभिक्रिया को कराते हैं। तो हम मान लेते हैं इस पात्र में ए के 100 अणु हैं और बी के 100 अणु हैं। और यहाँ पर हम ये मान लेते हैं कि अभिक्रिया में जितने भी अभिक्रियक हैं उनकी एक औसत ऊर्जा है। कुछ के पास हो सकता है औसत ऊर्जा से कम ऊर्जा हो, लेकिन यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि सभी के पास एक औसत ऊर्जा है। तो यहाँ पर औसत ऊर्जा दिया हुआ है। अब मान लेते हैं कि 25 अणु ऐसे हैं जिनके पास औसत ऊर्जा से 30 जूल अधिक ऊर्जा है।
दूसरे 25 अणु ऐसे हैं जिनके पास औसत ऊर्जा से 40 जूल अधिक ऊर्जा है। 25 अणु ऐसे हैं जिनके पास औसत ऊर्जा से 50 जूल अधिक ऊर्जा है और 25 अणु ऐसे हैं जिनके पास 60 जूल यानी कि औसत ऊर्जा से 60 जूल अधिक ऊर्जा है। और हम सभी जानते हैं कि जो सक्रियण ऊर्जा होती है वो औसत ऊर्जा से बाद वाली ऊर्जा होती है। अगर आप नहीं जानते तो पिछला वीडियो ज़रूर देखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो 25 अणु ऊपर और नीचे जिनके पास 50 और 60 जूल ऊर्जा है, ये औसत ऊर्जा से अधिक ऊर्जा रखते हैं, यानी कि ये सक्रियण ऊर्जा के लगभग बराबर रखते हैं या अधिक रखते हैं। तो ये दोनों अणु ऐसे अणु हैं जिनके पास सक्रियण ऊर्जा है और ये आपस में टकराएंगे और उत्पाद का निर्माण करेंगे। यानी कि इन दो अणुओं के पास 25-25 अणुओं वाले के पास ही सक्रियण ऊर्जा है और ये आपस में टकराएंगे और अभिक्रिया करेंगे। तो यदि हम यहाँ पर अभिक्रिया होने दें तो 50 ए और 50 बी वाले अणु आपस में टकराएंगे और 50 ए बी का निर्माण करेंगे। अब यदि हम इस पात्र में उत्प्रेरक को ऐड करें तो हम सभी जानते हैं जो उत्प्रेरक होता है वो सक्रियण ऊर्जा को घटा देता है। तो जब हम लोगों ने उत्प्रेरक मिलाया तो जो सक्रियण ऊर्जा थी यानी कि जो एक्टिवेशन थी, एनर्जी थी, वो 40 जूल हो गई। तो पहले थी 50 जूल, अब घट के हो गई 40 जूल। तो आप अब देख सकते हैं कि अब 25 अणु ऐसे हैं जिनके पास औसत ऊर्जा से 40 जूल अधिक ऊर्जा है, तो ये भी अभिक्रिया में भाग ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं? क्योंकि उत्प्रेरक के मिलाने पर जो सक्रियण ऊर्जा थी वो घटकर क्या हो गई, 40 जूल हो गई। तो इस प्रकार यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यानी कि अब 25 अणु और बढ़ गए। तो यहाँ पर 75 ए के अणु, 75 बी के अणु आपस में रिएक्ट करके 75 अणु ए बी के बनाएंगे। यानी कि जब हम लोगों ने अभिक्रिया में उत्प्रेरक को बढ़ाया तो यहाँ पर जो सक्रियण ऊर्जा थी वो घट गई और सक्रियण ऊर्जा के घटने पर अणुओं की संख्या बढ़ गई। क्यों बढ़ गई? क्योंकि उत्प्रेरक के मिलाने पर ऐसे भी अणु बढ़ गए जिनकी सक्रियण ऊर्जा पहले बराबर नहीं थी, यानी कि सक्रियण ऊर्जा कम थी, लेकिन उत्प्रेरक के बढ़ाने पर जब सक्रियण ऊर्जा घटी तो उनके जो सक्रियण ऊर्जा थे वो उनके बराबर हो गए, जिसके कारण वो भी अभिक्रिया में भाग लेने लगे, जैसा कि ऊपर के 25 अणुओं के केस में हमने देखा। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने देहली ऊर्जा पढ़ा था। देहली ऊर्जा बराबर होती ई आर यानी कि अभिक्रियक की ऊर्जा प्लस एक्टिवेशन एनर्जी यानी कि सक्रियण ऊर्जा, इन दोनों के योग के बराबर होता है देहली ऊर्जा। तो यदि यहाँ पर सक्रियण ऊर्जा घटेगी तो इस फार्मूले से आप देख सकते हैं कि देहली ऊर्जा भी क्या होगी, घट जाएगी। अब इस पूरे कॉन्सेप्ट को हम ग्राफ के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पर आप ग्राफ में देख सकते हैं कि वाई अक्ष पर एनर्जी को दिखाया गया है और एक्स अक्ष पर आपको प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शन को दिखाया गया है। तो जैसा कि पीछे मैंने आपको बताया था कि जो रिएक्टेंट की ऊर्जा वो जीरो नहीं है, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी उनके पास कुछ औसत ऊर्जा होती है, परंतु यह ऊर्जा आवश्यक टक्कर के लिए संभव नहीं होता, यानी कि यह ऊर्जा इतनी कम होती है कि उनके बीच टक्कर नहीं होता। तो ऐसी ऊर्जा को हम बोलते हैं औसत ऊर्जा। पिछले वीडियो में आ-, आपने डिटेल से देखा है और समझा है।
अब ग्राफ में आप देख सकते हैं कि बिना उत्प्रेरक के प्रोडक्ट के निर्माण के लिए जो एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए था वो इतना अधिक एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए था। तो जिन अभिक्रियक के पास औसत ऊर्जा से इतना अधिक एक्टिवेशन एनर्जी होगा वो उत्पाद का निर्माण करेंगे। लेकिन जब हम उत्प्रेरक का यूज़ करेंगे तो जो एक्टिवेशन एनर्जी यहाँ से यहाँ थी वो घटकर यहाँ से यहाँ रह गई। यहाँ पर मैंने एरो से दिखाया हुआ है एक्टिवेशन एनर्जी विथ कैटलिस्ट, यानी कि उत्प्रेरक के मिलाने पर जो एक्टिवेशन एनर्जी था वो घट गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एक्टिवेशन एनर्जी है घट गया, तो इस ऊर्जा के क्रम में जो भी अणु आएंगे वो भी क्या करेंगे, अभिक्रिया में भाग लेंगे और प्रोडक्ट का निर्माण करेंगे। तो जहाँ पर हम उत्प्रेरक डाल देते हैं, यानी कि अभिक्रिया में जहाँ हम उत्प्रेरक डाले, अभिक्रियक की जो एक्टिवेशन एनर्जी होती है वो घट जाती है और उस प्रक्रिया में जो अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है, क्योंकि अणुओं की संख्या क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, क्योंकि उस रेंज में और अधिक अणु आ जाते हैं। तो वास्तव में हम कह सकते हैं कि जो उत्प्रेरक होते हैं अभिक्रिया का पथ परिवर्तित कर देते हैं, जिससे कि सक्रियण ऊर्जा का मान कम हो जाता है। तो इस प्रकार से आज के इस वीडियो में हम लोगों ने देखा कि अभिक्रिया को प्रभावित करने वाले, यानी कि अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करने वाले तीन कारक थे, अभिक्रियक की सांद्रता, दूसरा था ताप और तीसरा था उत्प्रेरक। I hope ये तीनों कारक आपको समझ में आ गए होंगे। फिर भी यदि कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।